Hello friends, welcome to जारकन परिक्षा, जारकन समाने ग्यान के सिरिज में, आज हम लोग बहुत धर्म के बारें पढ़ेंगे, इसके पहले हम लोगोंने क्या पढ़ाया, एक बार बस देख लिया जाए, इसके पहले के क्लास में, हम लोगोंने सबसे पहले देखा था, जारकन के जीलों की अ सत्थापना, कब और कैसे, कब और कैसे, ठीक है, उसके बाद हम लोगोंने देखा कि जारकन का सहितिक उलेग, जारकन का सहितिक उलेग कहा मिलता है, और किस नाम से मिलता है, पिर उसके बाद जारखंड में जारखंड में जैन धर्म का परसार इसके कौन-कौन से साख्षे पाए गया हैं, कौन-कौन से आउसे पाए गया हैं, इन सारी चीजों को हम लोगों ने देखा था, आज जो है, आज का जो लेक्चर है, हम लोग इसमें पढ़ेंगे जारखंड में बाद धर्म का परसार, जारखंड में बाद धर्म का परसार हुआ है, इसके क्या साख्षे हम कैसे कह सकते हैं, कि जारखंड में बाद धर्म का इफेक्ट था, इसका परसार हुआ था, तो यह आज हम लोग परने वाले हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं बहुत धर्म देखें जारकंड में बहुत धर्म का परसार हुआ था ये कैसे कहा जा सकता है यहाँ पर जो अवसेज पाए गया है जो बुद्ध की मूर्तियां पाए गई है बहुत विहार पाए गया है तो इन सभी साक्षे के धत हम ये कह सकते हैं कि बहुत धर्म का परसार ठीक ठाक हुआ था जारकंड में बहुत धर्म का क्या मतलब हुआ सीधा पढ़ना है गौतम बुद्ध और इनका जो जन्म है 563 बीसी में हुआ था वहीं अगर हम लोग महावीर स्वामी की बात करें तो 540 बीसी अब देखिए ये जो समय है ये वो समय है जब जारकंड में असुर पहले से ही आकर बच चुके थे और इस समय तक इस समय तक ये विक्सित हो चुके थे इनका जो लौह उद्ध्योग था इनका जो लौह उद्ध्योग था ये भी काफी विक्सित हो चुका था और यही टाइम पिरियड है मतलब की 600 बीसी या फिर आप कह सकते हैं चट्थी सताप्ती इसापुर तो यही वो समय है जब जारकंड में जब जारकंड में मुंडाओं का आगमन होता है मुंडाओं का आगमन और फिर जब यह आते हैं तो इनका असुरों के साथ संगर्स होता है और फिर रिशा मुंडा के गाइडिंस पे सुतिया पहन जो है मुंडा राज की अस्थापना करते हैं सुतिया नाखंड की तो फिर कैसे फिर ये नागवन्स में कनवर्ट हो जाता है, यह समलब पढ़ेंगे इसके बाद, तो यही वो समय जब मुंडाओं का भी आगवन होता है, अब यहाँ पर कुछ चीजे हैं, एक दो राइटर के लिए वो आपको जानना चाहिए, जैसे गौतम बुद का जो जन ह हुआ था, 563 इसापुरों में हुआ था, और यह कहां हुआ था, यह हुआ था लुमिनी में, लुमिनी जो की कपिल वस्तूर के पास है, लेकिन जारखन के दो फेमस इतिहासकार हैं, एक विरोत्तम हैं, पिछले कलास में याद होगा आपको जब मैंने जैन धर्म के बारे मे मैंने बताया था कि जब माविर स्वामी जारखन के छेतर में आते हैं, तो इनसे अच्छा विवार नहीं किया जाता है, और यह जो अच्छा विवार नहीं किया जाता है, जो लोग ऐसा करते हैं, उन्हें धृष्ट जन से सम्मोधित किया गया है, और यह धृष्ट जन जो हुआ है जो कि सिधा नकार दिया गया है इसको accept नहीं किया जा सकता है एक विरुत्तम हो गया है और दूसरे अमनात है इनका भी कहना है कि जारकन के छेतर में ही इनका जन्म होता है तो दोनों बस नाम याज रख लेना है लेकिन कोई तुक नहीं बनता है इससे चानने का ओके तो अब यहाँ पर क्या हुआ कि इनका जन्म होता है इस काल में फिर उन्णाओं का भी आगमन होता है अब ज जब जन्म होता है, जारकन में बॉत धर्म का परसार हुआ तो definitely कहीं कहीं कौतम बुद से जारकन जुड़ा हुआ, किस तरह से जुड़ा हुआ ये हम लोग अभी देखेंगे, जब इनका जन्म होता है, तो इनकी मा की मृत्ति एक सब्ता के आसपस, इनकी मा की मृत्ति हो जात में एक सन्यासी इनके पिता के पास पहुंचते हैं, और इसे इनके बारे में ये कहा जाता है, कि बड़ा होके या तो या तो ये बहुत बड़ा सन्यासी बनेगा, या तो बहुत बड़ा राजा बनेगा, चलि ये राजा बनता है तो ठीक है, लेकिन सन्यासी बने, तो इस पर गौतम बुद्ध, अभी हम लोग गौतम बुद्ध नहीं बोलेंगे, अभी हम लोग सिधार्थ बोलेंगे, सिधार्थ, तो सिधार्थ के लिए ऐसा future होगा, ये सुनकर इनकी पिताजी डर गया है, और फिर इनों ने सोचा कि इनका जो पालन पोसन होगा, ये इस तरह से क किया जाएगा, कि कभी भी इने किसी तरह का दुख ना हो, कभी भी किसी तरह का कुष्ट ना हो, तो बच्पन से ही इने जो है, अच्छे महौल में रखा जाता है, लेकिन फाइनली जब राजपार्ट देने का समय होता है, तो ये बाहर निकलते हैं, और फिर असली दुनिय को देखते हैं, हकिकत को देखते हैं, और ये डिसाइड करते हैं, कि ये सन्यासी बनेंगे बाहर, मतलब घर को छोड़कर ये बाहर चले जाएंगे, अब क्या होता है, कि एक रात, ये महल में होते हैं, अपने सार्थी और बोड़े के साथ ये बाहर निकल जाते हैं, ठीक है गर छोड़ने के लिए गिरित्याग की बात हो रही है यहाँ पर एक नदी है अनोमा नदी अनोमा नदी ठीक है यहाँ से यह जो इनका वेजबूसा है जो राजकी वेजबूसा है राजगराने का वो त्यागते हैं और इस नदी के जश्ट बगल में एक उद्यान है अनुप्रे उद्यान इस उद्यान में यह कुछ समय तक बैट कर चिंतन करते हैं कुछ दिनों तक चिंतन यह इसलिए करते हैं यह सोचते हैं कि मैं जिस काम के लिए जा रहा हूँ मतलब बचपन से ही मैं राज घरानी के जिन्दगी मैंने जी है तो आगे चल कर क्या मैं इसे accept कर पाऊंगा तो इसलिए ये चंतन किया जाता है फाइनल ये डिसाइट करते हैं कि आगे बढ़ेंगे होगे जब ये आगे बढ़ते हैं जाते हैं वैसाली ये वैसाली पहुंचते हैं तो वैसाली में इन्हें एक गुरू मिलता है इन्हें एक गुरू मिलता है उनका नाम क्या होता है? अलार कलाम ये सांख्य दर्सन के गुरू है सांख्य दर्सन ठीक है? वैसाली फिर इसके बाद ये पहुंसते हैं राजगरी राजगरी पहुंसते हैं राजगरी में भी इनको एक गुरू मिलता है रुद्रक रुद्रक रामचंद्र फिर राजगरी के बाद ये पहुंसते हैं उरुवेला मैं ये सब इसलिए बता रहा हूँ मैं ये बताना चाहता हूं कि जारखन में इनका परविस कैसे होता है उरुवेला ठीक है तो उरुवेला में 5 सन्यासी पहले से ही तपस्या कर रहे होते हैं इनसे इनकी दोस्ती हो जाती है फिसात में ये तपस्या करते हैं एक समय की बात है, जब ये पाँचो सन्यासी जंगल गए होते हैं लकड़ी के लिए, और यहाँ पर एक राज करन्या पहुंसती है, और सिधार्थ उसमय यहीं पर होते हैं, तो उनको जो है, ये लड़की एक कटोरे में खीर देती हैं, और ये खीर ये खा लेते हैं, और अपने साथियों के लिए छोड़ भी देते हैं कुछ, जब इनके साथी वापस आते हैं, तो सिधार्थ कहते हैं कि मैंने खा लिया है, आप लोग भी खा लो, तो फिर ये लोग बोलते हैं कि ये तुमने क्या किया, हम लोग इतने सालों से जो तपस्या कर रहे थे, ये जो है, नस्ट हो गया है, दोनों में वाद वाद होता है, कि फाइनली ये रिजल्ट होता है कि गौतम बुद, मतलब सिधार्थ जो हैं, ये आगे बढ़ जाते हैं, और ये लोग यह ही रहते हैं, तो जब सिधार्थ आगे बढ़ते हैं, ये आगे बढ़ते हैं, इन्हें एहसास होता है कि मैंने गलती किया, ये पहुंसते हैं बहुत गया, बहुत गया में, पीपल वरिक्ष के नीचे जो है, ये फिर से तपस्या करने लगते हैं, और तपस्या के, तपस्या के आठ में दिन जो है वैसाख पुर्निमा के दिन इन्हें ग्यान की प्राप्ति होती है अब इसी चीश को बताने के लिए ये फिर से उरुवेला पहुंचते हैं कि मैं आपने साथियों को बताऊंगा ये उरुवेला पहुंचते हैं लेकिन ये लोग यहां नहीं होते हैं तो पता चलता है कि ये लोग साथनाथ गया हैं तो ये साथनाथ पहुंचते हैं साथनाथ पहुंचते हैं फिर साथनाथ में इंसेन की मुलागात होती है दोनों में वाद इवाद होता है ये लोग बोलते हैं कि इतनी जलती कैसे ज्ञान की प्राप्ती हो गई है ठीक है तो अब क्या है यहाँ पर कि दोनों में वादिवाद होता है और यहीं पर जो हैं यह प्रतम उद्देश देते हैं इनको इन पाँचों को इसे ही कहा जाता है धर्म चक्र परवर्तन फिर सारनात के बाद यह कासी पहुंचते हैं फिर कासी से अब देखे रिटर्निंग हो रहा है कासी से यह पहुंचते हैं वापस सारनात यहाँ पर यह एक साल बिताते हैं पहला जो वर्सावास है यह सारनात में यह बिताते हैं फिर सारनात से ये पहुंचते हैं उरुवेला उरुवेला के बाद ये वापस पहुंचते हैं राजगरी ठीक है बस इसी दौरान जो है इसी दौरान जारखन में इनका आगमन होता है इसी दौरान जारखन में इनका आगमन होता है पुरुवेला और राजगीर के बीच में फिर राजगीर से ये जो है राजगीर से ये जाते हैं कपिल वस्तू मतलब कि इनका जो घर है वहाँ ये पहुंचते हैं अपने परिवार से मिलते हैं और घर जाने के करम में यही अनुपे उद्यान में एक लड़का मिलता है इने बाद में यही जो है इनके प्रियसिस से बन जाता है जिनका नाम होता है आनंग फिर कपिल वस्तू में जाने के बाद ये पहुंचते हैं फिर वैसाली ये वैसाली में ही इनके जो संग है इस संग में महिलाओं का आगमन हो जाता है, महिलाओं को इंट्री मिल जाती है फिर वैसाली से ये पहुंचते हैं पावा ये पहुंचते हैं पावा पावा में चंदर नाम का एक वेक्ति होता है जिनके हातों से ये भोजन खाते हैं लेकिन इने जो है food poison हो जाता है तबित खराप हो जाती है लेकिन फिर भी ये आगे बढ़ते हैं उसी नगर जाते हैं उसी नगर में ये अंतिक उद्देश देते हैं सुभध रखो और वहीं इनके मिलती हो जाती है तो ये सब बताने का उद्देश यही था ये था सिधार्थ के बारे में जब इनको ग्यान की प्राप्ति हुई तो ये फिर गौतम बुद्ध कहला है अब हम लोग देखेंगे कि जारकंड में बहुत धर्म के लिए कौन कौन से साक्षे पाएगा है जिसके according हम कह सकते हैं कि जारकंड में बहुत धर्म का परसार ठिक टाक हुआ है हम लोग स्टार्ट करते हैं पलामू से पलामू में अगर जैन धर्म की बात की जाये तो यहाँ पर एक गाउँ है हनुमान गाउँ जहाँ पर जैन धर्म के पुजास्तल राप्त हुए है वो था जैन धर्म बहुत धर्म के लिए यहाँ पर दो जगाई एक है मुर्तियागाँ और दूसरा है कर्वागाँ मूर्थिया गाउं जो है यहां पर सिंग मस्तफ पराप्त हुआ है यहां से सिंग मस्तफ पराप्त हुआ है यह वैसा ही सिंग सिर्स है जैसा कि साची का जो अस्तूप है उसके द्वार पर जो सिंग है सेम वैसा ही है यह हो गया और अभी ये सिंगमस्तस्क जो है ये राची संग्रालाय में रखा हुआ है संग्रालाय में रखा हुआ है ठीक है उसके बाद करुअगाउं जो है यहाँ पर ऐसा कहा गया कि बहुत अस्तूप मिला है लेकिन अभी तक बहुत अस्तुक मिला है लेकिन अभी तक जो है इसका पुरतात्रिक विसलेसन नहीं हो पाया है और अगर आप मनिसरंजन की पुस्तक पढ़ेंगे मनिसरंजन की पुस्तक पढ़ेंगे तो इस जगा को धनबाद में बताया गया है इस जगा को धन बाद है बताय गया है मने स्रणजन दो दिन पहले मैंने आपको बताया था कि मने स्रणजन गरामेन विवाग के सची होएं अभी तो ये हो गिया पलामो उसके बाद हम लोग देखते हैं धनबाद धनबाद ठीक है और एक है बुद्धपुर लेकिन अब इसका कुछ हिस्सा जो है वो पुरूलिया में पढ़ता है लेकिन चुकी सुरुआत से चला रहा है तो ये नाम आपको याद अपना है दालमिगा और बुद्धपुर ठीक है और इन दोनों जगाँ से जो है बौत धर्म से रिलेटिट काफी उसे इस पराप्त हुं है इसके बाद है हजारी बाग हजारी बाग हजारी बाग में एक पहाड है जिसको सीतागड सीतागड पहाड बोलते हैं सीतागड पहाड तो सीतागड पहाड से यहां से अस्तूप भी मिला है और विहार भी मिला है अस्तूप क्या होता है अस्तूप विहार और चैते चैते बहुत धर्म का पूर्यास्थाल हो गया विहार जहां पर बहुत एक्चु लोग रहते हैं अस्तूप हो गया जहाँ पर गौतम बुद्ध और बौधी सक्तू के औसेस रखे गये हैं तो अस्तूप और विहार के साक्षे प्राप्त होएं सीतागर में सीतागर पहाड में इसके अलावा बरही जीटी रोड के किनारे हैं यहाँ पर गर्म जलकुण्ड का भी एक सुरूत है साथी साथ यहाँ पर एक प्राचीन मंदिर पाए गया है एक प्राचीन मंदिर है और इसी प्राचीन मंदिर में बुद्ध की मूर्तियां पाई गई हैं तो ये हो गया हजारी पाक उसके बार एक खोटी खोंटी खोंटी में एक जगह है बेलवा दाग यहाँ पर एक टीला पाया गया है और यह माना जाता है कि यह जो टीला है यह बौध विहार है यह बौध विहार है ठीक है? यहाँ पर कुछ इंटे प्राप्त हुई है और ऐसा कहा जाता है कि यह जो इट है यह मौरे कालिन इट है क्योंकि इसका जो सेफ है यह वैसा ही है जैसा कि सांची अस्तूप में हिरूज हुआ है इसलिए हम कह सकते हैं कि मौरे कालिन है सांची अस्तूप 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 ने बनाया है इसलिए हम कह सकते हैं कि यह सुख काली मतलगी मौरे काली में ओके यह हो गया बेलवादार खुंटी का अगर राची की बात की जाए राची की बात की जाए तो राची में जोनहा जल परपात जो है जोनहा जल परपात तो यहाँ पर गौतम बुद्ध की मुर्ती पाई गई थी, अभी लेकिन वो मुर्ती नहीं है, और यही कारण है कि इसका जो नाम है, जोना जल प्रपाद का, इसका नाम गौतम धारा जल प्रपाद भी है, ओके, यह हो गया राची का, फिर एक गुमला, गुमला में कटूंगा गाउं, कहें कहें कटूंगा लिखा राता है, कहें कहें कटूंगा लिखा राता है, ओके, तो गुमला में कटूंगा गाउं है, और यहाँ से जो है बुद्ध की प्रतिमा मिली है, ओके, यह हो गया गुमला, उसके बाद, पुर्वी सिंग्मुम, पुर्वी सिंग्मुम पुर्वी सिंग्मुम की बात की जाए तो जमसेदपूर जमसेदपूर में पटमबा कहीं कहीं पटमदा लिखा राता है पटमबा या फिर पटमदा गाओ तो यहां से भी जो है बुद्ध की अनेक मुर्थियां पाए गई है पटमबा या फिर पटमत अगाँ फिर है सराइकेला खरसावा पीचागड यहां से तारा की मुर्थी बिली है तारा देवी की मुर्थी और इसका कुछ साख्ष जो है चत्रा में भी पाया गया है कोलवा पार में इसके बाद हम लोग चत्रा ही देखेंगे और इसको जो है इसको राची संग्राले में रखा गया है इस मुर्थी को और स्टार्टिंग में जो मैंने बताया था कि मुर्थी गाँ में पलामू का जो मुर्थी गाँ हो था वहाँ से जो सिंग मस्तस्क प्राप्त हुआ है उसे भी राची संग्राले में रखा गया है तो यह सराइकेला खरसावा हो गया next है गिरिडी गिरिडी जो है जैन धर्म के लिए प्रसीद है लेकिन यहाँ पर बहुत धर्म के भी साक्षे प्राप्त हुए है गोलमारा नाम का जगा है गोलमारा यहां से बुद्ध की खंडित मुर्ती प्राप्त हुई है उसके बाद संथाल प्रगना है संथाल प्रगना को जो है नरीखंड के नाम से जाना जाता था बाद में कांगजोल के नाम से जाना गया वहीं अगर हम लोग बहुत सहीति की बात करेंगे तो कजंगला के नाम से जाना जाता है और यहाँ पर संथाल प्रग्राम में खासकर जो पहाड़ी इलाका इसका है और राजमाल का जो छेतर है यहाँ पर बुधमूर्थियों की खोश जो है कनिंगम के द्वारा के गए थी कनिंगम के द्वारा बुधमूर्थियों की खोश यह हो गिया संथाल पर बना क्या इसके बाद है चत्रा चत्रा में इटखोरी नाम का जगा है और यहाँ पर एक मंदिर है जिसको हम लोग बद्र काली मंदिर बोरुते हैं बद्र काली मंदिर तो यहाँ पर इस मंदिर के परिसर में बुद्र की चार प्रतिमाएं पाए गई है यह हो गया साती साथ चत्रा का ही जो कोलवा पहाड है मैंने जैन धर्म के बारे में जब मैं जैन धर्म के बारे में बता रहा था तो मैंने बताया था कि कोलवा पहाड जो है यह हिंदु धर्म जैन धर्म और बहुत धर्म तीनों से रिलेटेट है जैन धर्म के बारे मैंने बताया था कि यहाँ पर 10 वे तिρ्थंकर इन्होंने या निर्वान प्राप्ट किया था 9 तिर्थंकर की मूर्ती पाई गई है एक पैर के निसान है यह माना जाता है कि यह पारसुणात का है तो इस तरह से जैन धर्म से रिलेटेट है गया चतरा तो यह ओगया कि जारकंड में कहांकि पाये गया है इसके अलावे दो तीन चीज और है कि अगर हम लोग असुर्व की बात करें तो जारकंड का जो चैत्र है इस छेत्र में जंजातियों को उप्देश देने के लिए एक उप्देशक को भेजा गया था और उस उप्देशक को रक्षित के नाम से जाना जाता है ये हैं उप्देशक जंजातियों के लिए इनको भेजा गया था और जनजातियों को उपदेश देने के लिए इनको भेजा गया था इसकी जो सूचना मिलती है ये दूसरे सिलालेक इनका जो दूसरा सिलालेक है इससे जानकारे मिलती है जनजातियों को उपदेश देने की बात कही गई है इसमें और इनका जो 13 सिलालेख है, तो इस सिलालेख से पता चलता है कि इस झेतर को, जारकन का जो झेतर है, इसको आटवी या फिर आटाव कहा गया है तो यह दो चीज़ याद रखना, एक रक्षित हो गया, आटवी या फिर आटाव हो गया इसके बाद अगर हम लोग देखें पाल सासक के बारे में तो इसमें एक पॉइंट आपको याद रखना है पाल सासक में देखें पाल सासक के समय जारखन में बौत धर्म का एक तरह से सनक्चन ही हुआ था और इसी समय पाल सासक के समय में ही बहुत धर्म का जो वजर्यान साखा है वजर्यान साखा ये भी अस्थापित हो गाता ठीक है तो ये याद रखना है ये पालसा सक्का हो गया और गुप्त वंस में गुप्त वंस में ये याद रखना है देखे समुद्र गुप्त जो थे समुद्र गुप्त तो समुद्र गुप्त के समय से ही जो है जारखन में बौत धर्म का हास होने लगता है क्योंकि ये वैसनो धर्म से रिटेट थे तो एक तो हो गया गुप्त बंस गुप्त बस में समुद्र गुप्त कहीं कहीं कुमार गुप्त भी लिखा रहाता है कि कि इनके समय में बहुत धर्म का हास देखने को मिलता है। तो ये हो गया, इसके बाद जो सैव सासक थे, सैव सासक, खास कर ससांक, इन्हों ने तो तबाही मचा कर रखी थी बहुत धर्म के अगेंस्ट में। पीपल व्रिक्ष जो था, जहांपर गौतम बुध ने ज्यान प्राप्त किया था, उस पीपल व्रिक्ष को ससांक नहीं कटवाया था। अभी का जो पीपल व्रिक्ष आप जो देखते हैं बहुत क्या में, वो छट्टी या फिस सात्वी पृड़ी का है, तो ससांक एक रिजन ये हो गया, एक रिजन समुद्र गुप्त या कुमार गुप्त अब कह सकते हैं, क्योंकि अलग-अलग किताबों में अलग-अलग नाम लिखेगा है, इसलिए मैंने दोनों यहां बता दिया है, कि समुद्र गुप्त अप्समें रहेगा, तो आपको ये टिक करना है, वो इस क्रिजन था, कि जारखन से बौध धर्म का हास होने लगा था, तो ये हो गया बौध धर्म, इससे ज़्यादा नहीं पाड़ना है, ये हो गया बौध धर्म, इसके बाद जैन धर्म, बौध धर्म कम्प्रीट हो गया, अब हम लोग देखेंगे, क्योंकि इसी समय जो है, मु मुंडा राज की अस्थापना होती है, जारखन में, यह पहले जन जाती है जिनको राज अस्थापना के लिए, पहले राज की अस्थापना मुंडा के द्वारा किया जाता है, यह मुंडा जन जाती है, तो इनकी अस्थापना होती है, मुंडा राज की अस्थापना होती है, फिर यह ट्रांसपर हो जाता नागवंसियों को तो कैसे होता है और फिर कैसे यह सलसले वार से जारकंड का इतिहास जो है एक अच्छे रूप में चलता रहता है यह हम लोग जानाएंगे नेक्ट क्लास में इसका जो पीडियेफ है यह जो क्लास नोट से यह सेंट कर दिया जाएगा टेडिग्राम में चलिए मिलते हैं जारकंड के लिए वीडियो में चलते हैं